सीरीज़ शुरू होती है और हम एक फ्रूट सेलर को देखते हैं जो ट्रेन में बहुत अच्छे तरीके से फ्रूट बेच रहा था। उसे एक आदमी मुंबई में अपने गेस्ट हाउस में सेल्समैन की जॉब ऑफर करता है। वो आदमी गरीबी से परेशान होता है और वो मुंबई में जाकर जॉब करने का डिसीज़न लेता है। उस गेस्ट हाउस के लिए वो मार्केटिंग करता है और बहुत टैक्सी वालों को गेस्ट हाउस में कस्टमर लाने के लिए कमीशन ऑफ़र करता है। इस तरीके से गेस्ट हाउस का बिज़नेस और उसकी सैलरी दोनों बढ़ जाती है। वहीं उस गेस्ट हाउस के मालिक की बेटी से उसका निकाह होता है। वो ये सब छोड़कर गल्फ में नौकरी करने चला जाता है और सात साल तक गल्फ में नौकरी करता है, क्योंकि उसकी बच्ची और बीवी यहाँ ही होते हैं तो उसका मन नहीं लगता और वो फिर से मुंबई आ जाता है। मुंबई आकर वो एक एजेंट बनता है और लोगों को बाहर जॉब के लिए बेचता है। वो लोगों को फेक डॉक्यूमेंट्स के साथ भी बाहर भेजता था। एक दिन पुलिस उससे ले जाती है और वो जेल में एक शख्स से मिलता है। आगे वो बेल पे रिहा हो जाता है और फिर से गेस्ट हाउस के काम को संभालने लगता है। जेल में मिला वो शख्स उससे मिलता है और उसे स्टैम्प्स के स्कैम के बारे में बताता है। वो दोनों साथ में मिलकर स्टैम्प के स्कैम का बिज़नेस शुरू करते हैं। इसलिए वो मुंबई में जहाँ गवर्नमेंट अथॉरिटी स्टैम्प बेचती है, वहाँ एक जन को कांटेक्ट करते हैं। पर इन्हें समझ जाता है कि स्टैम्प के बिज़नेस से ज़्यादा स्टैम्प पेपर के बिज़नेस में कमाई है। पर स्टैम्प पेपर का बिज़नेस ईजी नहीं होता, क्योंकि नासिक में स्टैम्प पेपर बनते हैं और पूरे इंडिया में डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। बट वो दोनों किसी तरीके से जिस ट्रेन से स्टैम्प पेपर नासिक से मुंबई निकलते थे, उसके स्टेशन मैनेजर को अपने साथ शामिल कर लेते हैं। उनका प्लान होता है कि वो डायरेक्टली नकली स्टैम्प पेपर बना के बेचेंगे तो पकड़े जाएँगे, तो वो उस चलती ट्रेन में घुसकर असली स्टैम्प पेपर को लेंगे और नकली से रिप्लेस कर देंगे। इससे होगा ये कि वो असली स्टैम्प पेपर को मार्केट में बेच देंगे और नकली वाले सरकार डिस्ट्रीब्यूट कर देगी। इस तरीके से वो कभी पकड़े भी ना जाते। इस काम में बहुत रिस्क था और बहुत स्केलिंग इशू भी था, बट वो लोग मैनेज कर लेते हैं। आगे दोनों को सक्सेस मिलती है, दोनों के पास अच्छे पैसे आते हैं, बट आगे जाके Telgi का जो दोस्त होता है वो ये काम छोड़ देता है, क्योंकि वो जानता था कि इस काम में बहुत रिस्क है। बट Telgi ये काम नहीं छोड़ता और वो इसी में आगे बढ़ने का डिसीज़न लेता है। Telgi अकेला काम संभाल लेता है और पैसे कमाता है और पॉलिटिशियंस और पुलिस सबको पैसे खिलाता है मुँह बंद करने के लिए। बट जब सरकार बदलती है तब जो लेडी पॉलिटिशियन को Telgi पैसे खिलाता था वो उसके खिलाफ हो जाती है, क्योंकि उसके हारने के बाद Telgi ने उसे पैसे देना बंद कर दिया था। आगे एक कोर्ट में डिस्प्यूट आता है जिसमें दो भाई अपने बाप की प्रॉपर्टी के लिए लड़ रहे होते हैं। एक बेटे के पास प्रूफ था कि उसके बाप ने उसकी विल उस बेटे के नाम पे करवाई थी, तो उसके दूसरे भाई को वकील सजेस्ट करते हैं कि वो ऐसे स्टैम्प पेपर कोर्ट में दिखाए जो उसके भाई के स्टैम्प पेपर से पुराने हो, ताकि वो शो कर सके कि उसके बाप ने प्रॉपर्टी उसके नाम की थी। Telgi इस नकली काम में इन्वॉल्व हो जाता है। उसका लाइसेंस एक साल पुराना होता है, बट वो डॉक्यूमेंट्स बनाता है जो कि पाँच साल पुराने डेटेड थे। कोर्ट में ये सच्चाई बाहर आ जाती है और Telgi को जेल जाना पड़ता है। जेल में उसकी खातिरदारी होती है क्योंकि उसने सबको पैसे खिलाए थे, पुलिस वालों को भी। जेल में उसे एक आदमी मिलता है जो मशीन रिपेयर करता था। वो Telgi को बाहर आकर उससे मिलने को कहता है। जेल से छूटने के बाद Telgi उसके पास जाता है और वो आदमी उसे नासिक प्रेस जहाँ स्टैम्प पेपर बनते हैं वहाँ के दो लोगों से मिलाता है। वो अपना प्लान Telgi को बताते हैं। वो लोग बताते हैं कि नासिक की प्रेस जो कि एक हाई सिक्योरिटी एरिया है, बट उन दोनों में से एक जन वहाँ इंस्पेक्शन ऑफिसर है और एक मशीन ऑफिसर है।
उस फैक्ट्री में हज़ारों स्टैम्प पेपर बनते थे और इंस्पेक्शन में बहुत से रिजेक्ट होते थे, जो कहीं से गलत छपे हो या उनमें कुछ प्रॉब्लम हो। इनका प्लान होता है कि जो स्टैम्प पेपर सही है, उन्हें भी ये रिजेक्ट करके किसी तरीके से उन स्टैम्प पेपर्स को बेच देंगे और प्रॉफिट कमाएँगे। Telgi पूछता है कि ऐसे कितने स्टैम्प पेपर डेली रिजेक्ट होते हैं और तुम लोग कितने अपने आप से रिजेक्ट कर सकते हो। इस पर वो प्रेस के लोग उसे कहते हैं कि चालीस पेपर करीब रोज़ रिजेक्ट होते हैं और वो करीब 600 तक के स्टैम्प पेपर्स रोज़ रिजेक्ट करने का प्लान कर रहे हैं पैसे कमाने के लिए। इस पर Telgi कहता है कि ये प्लान बेकार है क्योंकि इसमें अथॉरिटी समझ जाएगी कि इतना रिजेक्शन कैसे बढ़ गया है। और Telgi ये भी कहता है कि इस आइडिया से बिजनेस नहीं हो सकता क्योंकि डेली बहुत कम स्टैम्प पेपर्स अवेलेबल होंगे। अगले दिन Telgi और उसका मशीन रिपेयर करने वाला वो दोस्त as a visitor Nashik press में जाते हैं। वहाँ उसकी नज़र मशीन में पड़ती है जो ख़राब थी और वो वही मशीन थी जिससे स्टैम्प पेपर्स प्रिंट किए जाते थे। Telgi इसके बारे में बाद में अपने नासिक प्रेस में काम करने वाले लोगों से पूछता है। वो बताते हैं कि पाँच साल में एक बार कोई मशीन डीकमीशन होती है या तो तोड़ी जाती है। उसके पांच हिस्से होते हैं, पर ये हिस्से किसी काम के नहीं रहते, बट ये मशीन के ही हिस्से होते हैं। जो इम्पोर्टेंट हिस्से रहते हैं वो हमेशा के लिए प्रेस वाले तोड़ देते हैं, जिसमें से एक इम्पोर्टेंट हिस्सा होता है मशीन की प्रिंटिंग प्लेट। Telgi फिर नासिक प्रेस के डेप्यूटी मैनेजर को अपने साथ शामिल करने की कोशिश करता है और वो डेप्यूटी मैनेजर उसे वहाँ से बाहर फेंक देता है, उसे और वार्निंग देता है पुलिस में पकड़ाने की। फिर Telgi को समझ आता है कि उस डेप्यूटी मैनेजर को दस साल से प्रमोशन नहीं मिला था और Telgi अपने कॉन्टेक्ट्स लगा के और उसका सब कुछ बेचकर तीस लाख रुपए दिल्ली में देकर उसका प्रमोशन करवाता है as a general manager. Telgi का मानना था कि उसकी अच्छाई तभी ख़त्म होगी जब बुराई उसकी अच्छाई से बड़ी दिखे। वो डेप्यूटी मैनेजर को जनरल मैनेजर बना देते हैं और वो ये सब देखकर Telgi के साथ मिल जाता है और फिर Telgi मशीन के पांच पार्ट खरीद लेता है और जो इम्पोर्टेंट पार्ट उसे नहीं मिल सकते थे वो जनरल मैनेजर के थ्रू किसी तरीके से पा लेता है। Telgi ने जेल जाने से ये सीख लिया था कि पार्टी भले पावर में हो या ना हो, उन्हें हमेशा उनकी रिश्वत पहुंच जानी चाहिए, तो वो हर एक को रिश्वत बेचता है। उसका बिजनेस बहुत अच्छे से चलने लगता है। वो अपने भाई को जहां वो पैदा हुआ था वहां से इलेक्शन भी जितवा देता है और बहुत पैसे लोगों के लिए डोनेट करता है। और कहते हैं ना, गरीबी परेशान करती है और अमीरी पागल करती है। Telgi के साथ ऐसा ही होता है। एक दिन वो एक डांस बार में एक लड़की पे पैसे उड़ाता है और एक और आदमी उसी लड़की पे बहुत पैसे उड़ाता है और Telgi को छोटा महसूस करवाता है। गुस्से में Telgi और पैसे मंगवा के एक ही रात में उस लड़की पे नब्बे लाख उड़ा देता है। अगले दिन पॉलिटिक्स वाले, पुलिस वाले और जिन लोगों ने पैसा खाया था वो सब न्यूज़पेपर में खबर देखकर Telgi से पैसे बढ़ाने को कहते हैं और इस तरीके से उसका डाउनफॉल शुरू हो ही रहा होता है कि सीरीज़ यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो आप ज़रूर बताएं कि आपको ये सीरीज़ अभी तक कैसे लगी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Thank you.